दोस्तों, I am Krishna, K K study 2.0 में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, पेश हूँ आज एक नई वीडियो के साथ। आज का हमारा टॉपिक है इंजन के जो parts होते हैं वो किस मटेरियल्स के बने होते हैं, कौन सा parts किस मटेरियल्स का बना है, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट टॉपिक अपना आता है cylinder_block। Cylinder_block किस मटेरियल्स का बना होता है। तो किस मटेरियल्स का बना होता है इससे पहले हम ये जान लेते हैं cylinder_block है क्या। दोस्तों cylinder block cylinder head and crank case के क्रैंक केस के मध्य में फिट होता है। cylinder_block के अंदर crankshaft, connecting rod, piston, camshaft आदि cylinder_block के अंदर फिट रहते हैं। अगर आपको cylinder_block का डिटेल से जानकारी चाहिए आप हमारे प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक ऐड है। दोस्तों अब हम बात करते हैं cylinder_block के मटेरियल्स के विषय में। cylinder_block grey cast iron का बना होता है तथा इसकी क्वालिटी बढ़ाने के लिए इसमें कुछ मात्रा में निकिल और क्रोमियम मिला दिया जाता है। cylinder_block का वेट कम करने के पर्पज से cylinder_block को एल्युमिनियम का भी बनाया जाता है। cylinder_block का जो लाइनर होता है वह एल्युमिनियम, मैग्नीशियम, निकिल, क्रोमियम आदि मिश्र धातु का बना होता है। इसमें क्रोमियम, मॉलिब्डेनम एंड वेनेडियम भी मिलाया जाता है। इंजन का दूसरा parts आता है cylinder head। दोस्तों cylinder head cylinder block के टॉप में स्थित होता है। cylinder head, cylinder head में spring, inlet and exhaust valve, spring seat, spring आदि cylinder head में फिट होते हैं। cylinder head में thermostate और थर्मो हाउसिंग भी फिट होता है। दोस्तों अगर आपको cylinder head की फुल डिटेल चाहिए तो आप हमारे प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक ऐड है। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं cylinder head के मटेरियल्स के विषय में। यह किस मटेरियल्स का बना होता है। cylinder head को कास्ट आयरन का बनाया जाता है तथा आजकल प्रचलित रूप में cylinder head को इसको वेट कम करने के पर्पज से इसको एल्युमिनियम मिश्र धातु का भी बनाया जाता है। थर्ड इंजन का parts आता है cylinder head gasket. Cylinder head gasket किस मटेरियल्स का बना होता है? दोस्तों cylinder head gasket cylinder block और cylinder head के बीच में रखा जाता है ताकि cylinder head और cylinder block के मध्य लीकेज प्रॉब्लम ना क्रिएट हो। दोस्तों cylinder head gasket का material Stainless steel, silicon, neoprene, graphite, fibre आदि material का बना होता है। आदि material इसको बनाने में यूज किया जाता है। फोर्थ इंजन्स का parts आता है इनलेट एंड एग्जॉस्ट वाल्व। दोस्तों, inlet and exhaust valve cylinder head में लगाया जाता है। इंजन में इनलेट वाल्व से फ्यूल कंबशन चैम्बर के अंदर जाता है तथा एग्जॉस्ट वाल्व से जो वेस्टेज गैसेस होती हैं वो एग्जॉस्ट वाल्व के ओपन होने से बाहर निकल जाती हैं। दोस्तों, inlet valve tensile alloy steel and stainless steel, chromium आदि के बनाए जाते हैं तथा exhaust valve nickel steel, chromium molybdenum तथा high strength nickel chromium iron alloy के बनाए जाते हैं। फिफ्थ आता है इंजन का parts crankshaft. दोस्तों, crankshaft cylinder block के अंदर फिट किया जाता है। यह flywheel के माध्यम से इन cylinder block के अंदर रोटेट करता रहता है तथा सिलेंडर तथा crankshaft के माध्यम से inlet and exhaust valve open होते हैं। Crankshaft इंजन्स का मेन components होता है। इसी के रोटेट करने से इंजन के सारे parts मूव करते हैं या रोटेट करते हैं। दोस्तों, crankshaft का फुल डिटेल्स आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक में टच कर वीडियो देख सकते हैं। बात करते हैं crankshaft के मटेरियल्स के विषय में। Crankshaft किस मटेरियल्स का बना होता है? Crankshaft cast iron, cast steel या स्टील में क्रोमियम, निकिल, मैग्नीज आदि मटेरियल्स का बनाया जाता है। Crankshaft को फोर्जिंग एंड कास्टिंग मेथड से बनाया जाता है। सिक्स इंजन का parts आता है कैम शाफ्ट। दोस्तों, कैम शाफ्ट cylinder block के अंदर फिट किया जाता है। कैम शाफ्ट में टैपेट फिट होता है। यह टैपेट पुश, इस टैपेट में पुश रॉड फिट होती है और इस पुश रॉड एंड टैपेट के माध्यम से जब कैम शाफ्ट रोटेट करता है तब वाल्व टाइमिंग डायग्राम या inlet and exhaust valve open होते हैं। कैम शाफ्ट का materials carbon alloy steel, nickel या एलॉय कास्ट आयरन का बना होता है। यह फोर्जिंग मेथड से बनाया जाता है। सेवंथ इंजन का parts आता है connecting rod. Connecting rod crankshaft में फिट होती है। कनेक्टिंग रॉड का बिग एंड crankshaft से तथा स्मॉल एंड piston में फिट होता है। इस कनेक्टिंग रॉड के माध्यम से piston रोटरी मोशन से रेसिप्रोकेटिंग मोशन में कन्वर्ट होता है। कनेक्टिंग रॉड का material cast iron, aluminium alloy या carbon steel, nickel, chromium, spherical graphite आदि मिश्र धातु का बनाया जाता है तथा इसका जो बुश होता है वह ब्रोंज या गन मेटल का बनाया जाता है। एट्थ इंजन का पार्ट्स आता है piston. Piston crankshaft के कनेक्टिंग रॉड के माध्यम से cylinder_block में फिट होता है। यह कनेक्टिंग रॉड के माध्यम से cylinder_block के अंदर रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है। Piston cylinder_block के लाइनर के अंदर टीडीसी से बीडीसी रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है। दोस्तों, अगर आपको piston का फुल डिटेल और full explanation चाहिए तो आप हमारी प्रीवियस वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। हम बात करते हैं piston किस मटेरियल्स का बना होता है। Piston cast iron, cast steel, aluminium, mild steel, cast chromium, nickel आदि मिश्र धातु का बनाया जाता है। Piston casting and forging method से बनाया जाता है। नाइन्थ इंजन का पार्ट्स आता है क्रैंक केस। दोस्तों, क्रैंक केस इंजन के बॉटम में फिक्स होता है। इसको हम ऑयल पैन भी बोलते हैं। इसके अंदर ऑयल स्टोर होता है, जिससे ऑयल पंप ऑयल पैन से ऑयल लेकर पूरे इंजन में लुब्रिकेट्स करता है या कूलिंग्स करता है। दोस्तों, crank case cast iron and aluminium alloy के बनाए जाते हैं। टेंथ इंजन का पार्ट्स आता है रॉकर आर्म्स। दोस्तों, रॉकर आर्म्स cylinder head के टॉप में फिक्स्ड होता है। रॉकर आर्म के माध्यम से inlet and exhaust valve open and close होते हैं। रॉकर आर्म का एक सिरा पुश रॉड से तथा दूसरा सिरा बॉल्ब से फिट होता है। रॉकर आर्म को बोल्ट की सहायता से cylinder head में फिट किया जाता है। हम बात करते हैं रॉकर आर्म्स किस मटेरियल्स का बना होता है। रॉकर आर्म्स कास्ट आयरन, जाली carbon steel, stamped steel and aluminium का बनाया जाता है। इलेवेंथ इंजन का पार्ट्स आता है push rod. Push rod camshaft के टैपेट के ऊपर फिट की जाती है। पुश रॉड के ऊपर रॉकर आर्म्स फिट होता है।
पुश रॉड जब अप होती है तब वॉल्व खुलता है एंड जब पुश रॉड डाउन होती है तब वॉल्व क्लोज होता है। दोस्तों, पुश रॉड हॉलो होती है। पुश रॉड का material solid aluminium and low carbon steel का बनाया जाता है। पुश रॉड को फोर्जिंग मेथड से बनाया जाता है। ट्वेल्थ इंजन का पार्ट्स आता है गियर। दोस्तों, गियर का काम होता है पावर को ट्रांसमिट करना। गियर में खांचे बने होते हैं या गियर में ग्रुप्स बने होते हैं। दोस्तों, गियर का materials gear steel, brass, bronze, cast iron, ductile iron, aluminium तथा पाउडर्ड पाउडर्ड मेटल्स का आदि के बनाए जाते हैं। थर्टीन इंजन का पार्ट्स आता है intake manifold. Intake manifold engine के cylinder head में स्थित होता है या फिट होता है। यह cylinder head में कंबस्शन चैम्बर में एयर सप्लाई करने का काम करता है। इंटेक मैनिफोल्ड का एक सिरा टर्बोचार्जर्स आर कार्बोरेटर से फिट होता है और दूसरा सिरा cylinder head के इनलेट पोर्ट से कनेक्ट होता है। यह कंबस्शन चैम्बर में एयर सप्लाई करता है। अब हम बात करते हैं इंटेक मैनिफोल्ड का material, यह किस मटेरियल्स का बना होता है। Intake manifolds cast iron and aluminium alloy के बने होते हैं। दोस्तों, अगर आपको इंजन के parts के मटेरियल्स की जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।